हेलो फ्रेंज मेरे यूप्ट्यू चैनल इंप्रूफ्यो नौलेज में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज आज में आलो और बींज की सुखी सबजी की रेश्पी के कराई हैं इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे हम पूरी पराठे रोटी चपाती के साथ खा सकते हैं तो फ्र सब्सक्राइब कीजिए और कमिट करना मत भूली तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं आलो बींज की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हमने कडाही में दो बड़ा चमत तेल गरम कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमत जीरा जीरा को हम हलका सा चटकने बेंग अब यहां पर हम दो मेडियम साइज प्याज को बारिक बारिक काट लिये हैं इसे डाल देंगे और प्याज को हम दो से तीन मिनट तर यानी ही हलका ब्राउन होने तर भूनेंगे हमने प्याज को सॉप्ट होने तक दून लिया है आप देख सकते हैं इसका कलर ही चेंट हो गया है अब हम इसमें डालेंगे लिए सारा अध्रक लंसुन का बेश्ट यानि कि हमने इसे कोट लिया है क्योंकि बीज की सब्गी में अध्रक लंसुन का टेश्ट बहुत ही कि अध्रक लंसुन को फून लिया है अब यहां पर हम डालेंगे बीन्स को चोटे चोड़ी चोड़ी काट लेंगे और इसे लाव देंगे आज कल ताजी ताजी बीन्स मार्केट में बहुत मिल रही है तो हमने सोचा यह भी रेस्पी आपके साम्सेयर कर ले हम बीन्स को कभर करके चार से पास मिनट तक पकाएंगे और बीज बीज में हम इसे चला के शेक भी कर दे रहेंगे तो चलिए हम एक बात कभर हटाके बीन्स टेक कर देगे हैं अच्छे टेख मुई के चाहे बीन्स करना अब हम इसमें डा देंगे दो मेडियम साइब हमें चमाटर को बारी बारी काट लिया है दिन के साथ हम इसे भी बगाएंगे तो हमें चमाटर डाल दिया इसके बाद हम इसमें एस्टाइस एड़ करेंगे तो यहां पे हम आधा चमाट सल्दी रा गएंगे हैं दो चमाट हम धन्या पौडर डालेंगे दो चमाट हम मिक्स डालेंगे मसाले को हम अच्छे से मिक्स टालेंगे अब हम साथ में नमक भी डालेंगे तो यहां पे हम पेट के अनुसार नमक भी डालेंगे नमक मिक्स कर लेंगे अब हम इसे कभर करके फिर से दो तीन मिनट तक पकाएंगे और इसमें शेक भी करते रहेंगे चलिए हम एक बार फिर से सब्जी छेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं अपना स्टमाटर शॉस्ट हो चुका है अब हम बीन्स के साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बीन्स में आलू ना डाला जाए तो बच्चों को पसंद रहेंगे तो यहां पर हमने तीन आलू को छोटे छोटे पीसेस में ऐसी काट रखा है आप देख सकते हैं फिर हम इसे डाल रहेंगे अब हम बीन्स के साथ आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने आलू भी मिक्स कर लिया है अब हम आलू को भी कभर करके दो से तीन मिनर तक पकाएंगे जिससे अच्छे से मसाला आपजॉब कर लें तो हम इसे कभर करके दो तीन मिनर तक पका लेंगे फिर आपको दिखाएंगे तो चलिए हम एक बार सब्जी फिर से चेक कर लेते हैं आप देख सकते हैं अपनी मसाला जो है आलू में भी अच्छे से कोट कर लिया है बीज भी पक चुका है तो अब हम यहां पे डालेंगे एक समच गरम मसाला और शाप में डालेंगी हम फ्रीश धनियापता इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगी तजी में हमने गरम मसाला धनियापता अच्छे से मिक्स कर लिया तो चलिए हम गरमा गरम सब्जी सर्व कर लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया आलो और बींज की सब्जी तयार होई हैं आलो और बींज की सब्सक्राइब कीजी शब्सक्राइब किजी और कमेंट करना मत भूड़ी तहन में आवाल